गुद्मॉनिंग आप सब आप सब अपने दर्व में सुरक्षित होंगे और आप श्टडी कर रहे होंगे प्रीविड सेशन में हमने बात किये थी दिमांड, लोव दिमांड के बारे में और दिमांड के बारे में आज हम बात करें हैं उसी को continue करते हुए normal गुर्स और inferior गुर्स के बारें बात करें है normal गुर्स और inferior गुर्स को हिंदी पे कहा जाता है सामाने बस्तुवे या उचिस्तरी बस्तुवे और inferior goods को कहा जाता है निम्न बस्तुए या लोकल क्वालिटी या गटिया बस्तुए के नाम समझाता है आज हम इसी टापिक अपर डिसकस कर रहे हैं इस टापिक अपर डिसकस करने से पहले मैं आपको माल के तीन प्रकार या टाइप अप देमांड जो होती है इसके तीन टाइप्स के बारे मैं थोड़ा साब को बताना चाहूंगी जैर हम चलेंगी इस टापिक के ऊपर नवर्मन बुर्स और इंफिरियर बुर्स के साथ अब पहले बात कर लेते हैं कि डिमांड के टाइप्स किते होते हैं या मांग के प्रकार किते होते हैं तो देरा थी टाइप्स ओप डिमांड या मांग के तीन प्रकार होते हैं पहला प्रकार प्राइप्स डिमांड जिसको हिंदे में बोलते हैं कीमत मांग बुसरा इंकम डिमांड जिसको हिंदे में बोलते हैं आई मांग और तीसरा Cross Demand जिसको बोलते हैं आडी या तिर्ची मांग वापर सुन देजिए There are three types of the demand First Price Demand Second Income Demand और Third Close Demand और हिंदी में इसको बोलते हैं किमत मांग दूसरी I मांग और तीसरे को हम कहेंगे आडी या तिर्ची मांग किमत मांग जो होती है या Price Demand जो होती है Price और Demand के पर रिलेशन करताती है वो रिलेशन हम पढ़ चुके है इनको रिलेशन होता है It means Price Increase, Demand Decrease और Price Decrease, Demand Increase या हम पढ़ चुके हैं उसका डाइगरम भी हम देख चुके हैं Second जो है उसके बाद के लेटेरों हमारा जो second है वो है हमारा income demand और income demand क्या कहती है Income demand ये चाहती है कि अगर consumeur की 74 वह बड़ेगी तो demand भी बड़ेगी और यदि कांजमर की इंकम कम होगी तो demand भी क्या हो जाएगी कम हो जाए और इसी income demand में दो त्राकी गुर्स पड़ी जाती हैं, पहली गुर्स पड़ी जाती है, नॉर्मल गुर्स और दूसरी पड़ी जाती हैं, इंफिरियर गुर्स इनकम डिमाइड वहादा उसी के अंदर इन दोर गॉर्स को बड़ा जलता है, नौर्न गृसर्पोर्ज नौर्मल कुर्ष को हम सामालि वस्तुर बी बोलते हैं, सुपीरियर गृसर्पकोड़ी दुप्सुर। लोकल बस्तव बात करें इनके के बारे में ईनके डायग्राम के बारे में चाहिए लिए इस सब्सक्रों में आज करें आज के फिल लेसे के पर बाक के जाएगी तो इनको बढ़ा जाएगा income demand के अंदर इनको बढ़ा जाता है इनको बढ़ा जाएगी अब इसी के साथ हम तो इसके साथ हम तो अब आगने बात करता है, अगर इंकम इंक्रीज उइ, तो नॉर्माल पूर्स की दिमांड भी क्या हो जाए? नॉर्माल पूर्स की दिखाता है इतनी बार जानकरे इसको रहे बने बबलते है ऐसे पर होती है जिनकी अगले इंकम वर्ण measure योड परातीर इंकम के सांथ patriaral और फिएनकर बोड़ने के सहती है ज़िस द्यंच इंक्रीज वीडिती इंक्रीईज इंकम बढ़ने के साथ बढ़ जाती है और इंकम इंक्रीस की डिमांड भी इंक्रीस हो जाएगी और अगर इंकम डिक्रीस हुई तो नौर्मल वोस्ट की डिमांड भी क्या हो जाएगी इस तरह सका सकते हैं नॉर्मल गुर्ट्स आर दोज गुर्ट्स फॉर विच फॉर विच डिमांड इंक्रीज वे इंक्रीज इंक्रीज में रहेगा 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 इंक्रीज में र रिलेशन होता है नॉर्मन कुर्स के अंदर वो रिलेशन होता है आपका स्ट्रेट एंड पॉजिटिव रिलेशन किस तर का रिलेशन बाएगा स्ट्रेट एंड पॉजिटिव रिलेशन होगा यह पॉजिटिव रिलेशन होगा कि अगर इंकम इंक्रीज हो रही है तो नार्मर बुर्स की डिमांड भी इंक्रीज हो जाएगी और अगर इंकम डिक्रीज हो रही है तो दोर पर भूस की डिमांड भी क्या हो जाएगी डिक्रीज हो जाएगी देखते हैं किसे टाइगां पिसा इसको एक्स्प्लेंग करते हैं और एक केबल बना लेते हैं इसे आपको गोड़ाईजी में समझना जाएगा क्वस्चरी जाएगा जाएगार किसे आपको जाएगी अगरे वारे नहों घाएगी अगर बना लेते हैं रोड़ा़ाईजी Rapha पंग्या अजरा भल मांवा लोक्य हो जाएगीया शब्ट्या में इसिता हू़ात 40 झाएग्या इंकम परें 100, 151P जा गिए secret ही, इंकम इंक इए ? 131P 400 इंकम इंक इन सेकंवा है हूलाइ ? positive straight, income 100 से 200 हुई, आपकी quantity demand जो दी 50 से आ आ गई 100 पर आगई, इंक्रीज हो गई फिर income increase गई 100 से 300 हो गई, demand फिर इंक्रीज हो गई 100 से 150 हो गई, फिर income increase हो इस पिर income increase हो गई बॉर्ट रिलेशन के साइब पोजिटिव रिलेशन है इस तारह का बॉर्स नोर्मन बूस के बॉर्स होसी होती है आते है इसके डायगां के उपार वापस देख रिजिए कि normal goods are those goods for which demand increase with the increase income of consumers and normal goods are those goods for which demand decrease with decrease in income of consumers. Treatment increase होगी, तबी consumer income में increase की वज़े से होगी और decrease होगी तो consumers income में decrease में की वज़े से होगी. treatment relation के साथ positive relation, लाइलों देक्टाम income, हम यह आपर income को वाइड होगी पर शोग करेंगे, income और क्वाइड के डिपार्ट. income बाइड लेते हैं पहले वाइड की, डिपार्ट में आपर लाइड होगी और डिपार्ट भी वाइड होगी, और डिपार्ट भी इनको, जोईन कर लेते हैं इनको, और दो रोप जो विटपार्ट यह को जोईन कर लेते हैं इस तरा से हां, यह जो करूँ बनेगा, वो बनेगा, income demand के साथ और ऐसी कुर्स कुर्स होगी नौर्मल कुर्स होगी, किस तरा की कुर्स होगी यह नौर्मल कुर्स होगी, अब हम बात करते हैं inferior course की inferior course के शुदू का लिच पर एक बार गुथी में मैं आपको समझा दू normal course क्या होती है normal course को हम सामानी वस्तुवे कहा सकते हैं उच्छे स्थरी बस्तुवे कहा सकते हैं या अच्छी quality वाली बस्तुवे भी कहा सकते हैं ये बस्तूए ऐसी बस्तूए होती है जिनकी मांग उपबोगता की आई बढ़ने के साथ बढ़ जाती है और जिनकी मांग उपबोगता की आई कम होने के साथ क्या हो जाती है और जिनकी मांग उपबोगता की आई कम होने के साथ क्या हो जाती है और जिनकी मांग उपबोगता इन बस्तुओं में या इस तरह की जो बूर्ष होती है उनके बीच में सम्वंध जो होता है कंज्च में कि इनकम ये उब toe का क्योर जाएगी तो समन्य उब बोगता की मांगी क्या हो जाया गी ने को छिद आए तो समने उस्तों की मांगी क्या हो जाएगी कम हो जाएगी वो डाइडाम जो बनेगा वो बनेगा बॉक्स को पर बॉक्स और को में जोइन कर लेना है तो इस तरह से उपर की ओर अब ही ओर जो डाइगं मनेगा इस तक अवर्स करो च होगा गोगारा ऑफ सब्सक्राइब ल॑ भाबर आप करते हैं और हमग बात कुने दे गोषिंग इंफीरियर बुर्स कि अब यह उतullah R दे मिंद्राइब बस्तु एं अब यह जिए इसे बस्तु वर को ना एक किसके इसका मसलब यह होता है कि इंक्रीज होगी कब जब कन्यूलर की इंक्रीज होगी तो हमिने डिमांर परेशा किक भाले होगी Greg गुहुआ की अविटी कैसे नेगेटिब इंवर्स कीलिए थोड़ा सा इंफिरियर बॉर्स आ दो बॉर्स इंफिरियर बॉर्स आ दो बॉर्स इंफिरियर इंफिर्स इसका मतलब कि inferior burs वो burs होती है जिनकी demand decrease होती है इसके साथ increase in income of consumers अगर consumer की income increase होती है तो inferior burs की demand क्या हो जाएगी decrease होती है तो inferior burs की demand क्या हो जाएगी increase हो जाएगी, it means decrease के साथ increase और increase के साथ decrease relation के साथ inverse relation, opposite relation या negative relation जो यह आपको show कर रहा है कि अगर consumer की income increase हो रही है तो inferior burs की demand क्या हो रही है, decrease हो रही है और यादि इसके इंकम decrease हो जाएगी तो inferior burs की demand क्या हो जाएगी, increase हो जाएगी, it means decrease के साथ increase और increase के साथ decrease वाला जो relation होता है उसका हम बोलते है inverse relation, तो यह कौन सा relation को show करेगा, inverse relation को show करेगा देखें कैसे, इसको खोट लेना चाहते ले ले, डाइगरम देख लेते हम, डाइगरम बनेगा की इस तरह का, को छन सनट Saint-थिस म झाल गएगी का, ले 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 लेखें हो ऊन से, क्योट सॏल मिट्वरम जाएगी का, ले यह लेखें होब हुघ Bacon. और quantity Q वाई income पर मुर्स की quantity O Q quantity demand की जारी है ओवरे income के उपर तेकिन जैसे income increase होगे O Y मन हुई तो quantity क्या बजाएगी decrease हो जाएगी Q Q Q Q मुर्स कॉल सीन है मुर्स से inferior बुर्स that's why ये क्या बजाएगी decrease हो जाएगी इस तरह कर डागराम बनेगा बॉक्स को काट कर जो डागराम बनता है वो बनता है आपको इस फिरेट बुर्स के साथ जो शो करता है आपके negative relation को या inverse relation को या oppose relation को जो ये शो करता है कि अब कर्स्टमा की income increase होई तो demand क्या हो जाएगी इसको अगराम समझना चाहे तो इस तरह से समझ सकते हैं माल लेते हैं कि मैं आपके सामने दोत रखेगी रख दू एक डेसी की और एक डालडागी डेसी की को हम बोलते है superior course या good quality वारी और जो हमाना डालडागी है उसको हम बोलते है inferior course अब हम बात करते हैं कि एक person है जिसके income है monthly 500 रूपीस या monthly 5000 रूपीस एक महेने की income 5000 रूपे है जो जो परसल लेते हैं जिसके income है महेने की 500 रूपे जो परसल 5000 रूपे कमा रहा है वो डालडागी की demand नहीं करेगा वो क्या करेगा डेसीगी की demand करेगा और अच्छी बस तूँ खरीदेगा जो जो कि इसकी income और आगे बढ़ जाती है तो वो क्या करेगा च्छी के इसकी कोई demand करेगा उसी फोर्यूज करेगा उसी का consume करेगा लेकिन अब मान लेते हैं कि उसकी जो monthly salary जो थी 5000 रूपीज ये 5000 रूपे थी वो एकम से अचानक से साथ अगम हो गई पांच रूपे होगे तो क्या अब भी वो जैसी की दिमाड करेगा बताए क्या अब भी वो जैसी की दिमाड करेगा क्या अगर उसकी income 5000 से कम होकर 500 रूपे परमत हो जाती है तो क्या भी वो जैसी की दिमाड करेगा या डाड़ लिएक की इमांड करेगा बिल्कुल सही है आता है चरही है कि वो क्या करेगा या सभूल की दिमांड को नहीं करेगा क्यूखकी इसकी इंकम क्या सटी फांचे जाला च कम होंकि वह bleug कम होते जाउसा उंके 500 ओंग जैन जैसे इंकम कम होने की बज़े से क्या करेगा जैसिकी अच्छी इमाड को नहीं बढ़ाएगा और इसकी जो क्वालिटी डालडगी है उसकी दिमाड को बढ़ा देगा क्योंकि हमने चैला पड़ा है हमने खळाए है इंवर्स पॉर्स चैला कि जनिक पांच गराग हैं तो एंकम कभल तो हम्ने इसकी ढुड़ सी इसकी नहीं बड़े है जो किया है सेमारे से इसकी दम्सकों बढ़ा दिए्टे तो हम क्या करते हैं डाड़गी की डिमांड कम कर देते हैं और जैसी की डिमांड बढ़ा देते हैं इक मिन्स डिलेशन के साथ चो हो रहा है एक डिलेशन हो रहा है इन्वर्स डिलेशन और एक डिलेशन हो रहा है पॉजिटिव इस्टेट रिलेशन इंकम इंक्रीज हो रही है तो दिमांड इंक्रीज हो रही है तो यह वाला जो रिलेशन है वह हमेशा किसके साथ लगेगा इस पोजिटिव रिलेशन वह किसके साथ जा रहा है income increase होने के साथ जा रहा है क्योंकि income increase होई तो देशे की demand बढ़ गई अच्छी कुर्स की demand हमें क्या करती बढ़ाती और और से यह होगा कि हर परसन यह चाहएगा उसकी और अच्छे बस्तु को साइस को पर्द लोकल ये और गटेटि वाली बस्तु है तो चीजिति ब्सक्रीस को ये लेखानगे चीजिए अगर इंचम बढ़ती है और देमांड बढ़ जाती है तो इंकम बढ़ेंगे तो कोन्सी पॉर्स होगी हमारी सुप्रियर पॉर्स होगी और यथि income परटी हो दिमान्ड कम हो जाती है, तो कौनसी boost होगी? इंस्वीर boost होगी, तो दोनों relation याद रखिएगा, relation से आपको दिमांड में आजानागा, की डाइगा किस तरह का बनाना है, और यह शुक्त युद्र सुच सब्सक्राइ़ कि सब्सक्राइब ऐता है तो दम ह। से साथ हमेशा दिलेशन होता है नेगेटिव होता है नेगेटि नित्या दिलाइन दिलाइन होता है डाउन बस होती है और घुन हो जो यह था हमादारा इंफिरेर गुर्सों के विर साथ यह पूछ लिया जाता है तो आपको इसका डाइग्राम बनाना है इसकी डाइफिनिशिप बतानी है और दोनों बीच में क्या डिफ्रेंस ये उसके बारे मार्को शो करना है तो डाइग्राम के साथ इसको अगर आप शो करेंगे तो आपका इंपक्ट बहुत अशा पड़े रहा एक्जामेनल क आपको डाइग्राम को देखकर आपको नमबर दर देगा तो आज हमने बात किए इंप्रियर और सुपिरियर बुर्स के साथ कल हम बात करेंगे सब्सिट्यूट और कॉंप्लिमेंटरी बुर्स के साथ जो बढ़ा जाता है डिमांड की तीसरे टाइप में हमारा तीसरा आपको कोई भी खूएरी हैं तो प्लीज आप मुझे कमेंड बक्स में जरूर लिख कर बेजें कि उन्हलाइक करें इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और कंदिल्यूंप्लिमेंटरी बात से को बहुत भी आपके साथ दिसकस करोंगी तो निस्टोर्स करेंगे substitute goods for complementary goods bye-bye